नए मद्दाताओं को रिजहाने के लिए वित्त मंत्री नव मद्दाता सम्मेलन में युवाओं को रिजहाते नजर आए जिसके तहट उन्होंने युवाओं से परिचर लिया और उनसे भाजबा की नेतियों पर चर्चा भी की मत्पिर्देश में होने विधान सभा चुनाव 2018 के लिए एक और जाद दमों में भारते जिन्ता पार्टे पूरी तरह से तयार होकर मैदान में है वही विपक्षी पार्टे कॉंग्रेस दमों जिले के किसी भी विधान सभा में सक्रिय नजर नहीं आ रही है हलाकि भारते जिन्ता पार्टे अब नव मद्दाता युवाओं के सहरे अपने नईया को पार लगाने में जुगत चुट गई है दमों जिला मुख्याले पर वित्त मंत्री जैन्त मलिया की मौझूदकी में नव मद्दाता सम्मेलन का आयोजन किया गया जहां पर वित्त मंत्री जैन्त मलिया एवन स्वेम नव मद्दाता युवाओं को रिजाने में सक्रियन नजर आये जैन्त मलिया ने हर एक युवा से मिलकर उन से उनका परिचे जाना उसके बाद सम्मेलन में भी शामिल हुए इस सम्मेलन के दोरान युवा मोर्चा की युफ्तियां भी उत्साहित नजर आई आयोजन के दोरान ही एक सेकड़ा युवाओं ने भारती जन्ता पार्टे की युवा विंग युवा मोर्चा को जोईन किया इस आयोजन के दौरान वित्त मंत्री जैंत मलाईया ने ताल ठोकते हुए कहा कि कॉंग्रेश शासन के 50 साल और भाजपा शासन के 15 साल पर डिबेट करने को तयार है हमने इतना काम 15 साल में किया है कॉंग्रेश 50 साल में भी नहीं कर सकी बिजली सड़क पानी सहित बेरोजगारी के मुद्दे पर वित्त मंत्री जैंत मलाईया मंच से युवाओं को संबोधित करते हुए उनको भाजपा की और अकर्शित करते नजर आए इसी दोरान सभी ने भोपाल में आयोजेद कारिक्रम के दोरान मुख मंत्री शिवरा सिंग चोहान के संबोधन को भी सुना कुल मिलाकर भारती जंता पार्टी इस भारवी नम बद्दाता युवां को भारती जंता पार्टी के और अक्रशित करने के जुगत में जुट गई है कि ये 50 साल, 50 वर्शों में मैं बूछता हूं कि आओ, मंच पड़ा बात करो आपने 50 साल में क्या गिया हम आपको बताते हैं हमने 15 साल में क्या प्रशित करिया जब मानि मुख्मार्टी की आरें तो बदा जना मुझे मज़न पार दोगी है हमें 15 साल में जब नौजवारों को नहीं पता कि आज से 17 साथ गई पुर्देश के सड़कें कैसी थी सड़कें थी या गड़े थे या गड़ों के सड़कें थी सड़कों के गड़े थे निउस बीके के लिए दमो से राजेंदर तिवारे की रिपोर्ट कर दो कर दो